हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों, Hyperverse और hypernation की जो भी अपडेट आई थी, मैंने एक वीडियो डाली थी कल। आज उस वीडियो के ऊपर कुछ क्लैरिटी आई है तो वो आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। आप देख सकते हो मेरे Telegram Channel में मैंने ये मैसेज सुबह डाला था और अभी कुछ क्लैरिटी आने की वजह से इसको आपको रीड आउट करके बता रहा हूँ, ताकि आपको जहाँ पर थोड़ा सा समझने में आसानी आ जाए कि आखिर ये लोग कर क्या रहे हैं। तो दोस्तों, जो भी अब तक की अपडेट है इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं, तो वीडियो को स्किप मत करना अगर आप Hyperverse या hypernation से जुड़े हुए हो। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि आपको अपकमिंग अपडेट मिलती रहे। और ये है मेरा ट्विटर चैनल जहां पर मैं सारी की सारी अपडेट डालता हूं, आप इसको फॉलो कर लेना अगर आप सारी अपडेट के साथ जुड़े रहना चाहते हो तो। तो दोस्तों, आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन के ऊपर कुछ पॉइंट है जो आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, FRA assistance pack can be acquired from delegate model subscribers who will have a set amount of FRA pack to distribute. कि अगर आपने FRA का असिस्टेंस पैक जो है उसको एक्वायर करना है तो आपको सबसे पहले डेलीगेट मॉडल के थ्रू सब्सक्राइब होना पड़ेगा, यानी कि डेलीगेट मॉडल की जो सब्सक्रिप्शन है आपको लेनी पड़ेगी। तो जे वाला टेबल जो मैंने आपके साथ शेयर किया था, जे है डेलीगेट मॉडल का टेबल, इसके थ्रू आपको पहले सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी। उसके बाद सेकंड पॉइंट क्या है, FRA recipients will have their pending rewards from Hyperverse and Hypernation consolidated with one into one conversion. तो जहां पर उन्होंने बताया कि जितने भी FR के जो मेंबर्स होंगे जिन्होंने सब्सक्रिप्शन ले ली, उनका जो पेंडिंग रिवॉर्ड होगा Hyperverse में है चाहे hypernation में है, वो आप कन्वर्ट कर सकते हो वन इंटू वन की रेशो से Satoshi AI में। अब नीचे उन्होंने एक एग्जांपल दे दिया कि चाहे दस हज़ार एच यू है अगर आपके पास Hyperverse में, तो वो दस हज़ार यू एस डी टी बन जाएंगे Satoshi AI में आके। आपको उसको एच बी में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था। थर्ड पॉइंट क्या है, there will be a choice of three packs available within Satoshi AI, pack A, B and C of five thousand, fifty thousand and five lakh. जो एस एफ करके काउंट होंगे, जिसको ये सतोशी फ्यूचर टोकन बोलते हैं। तो आपको ये जो असिस्टेंस पैक है उनको जहां पर बाय करना पड़ेगा वो लेने पड़ेंगे। और जो सबसे छोटा जहां पर पैक है वो है पाँच हज़ार का। आप नीचे देखिए, member begin with pack A which can be purchased using your converted fund. जो आपने फंड कन्वर्ट करके Satoshi AI में लेकर आए हो आप, आप उसके साथ पैकेज ए को स्टार्ट कर सकते हो, जहां पर ये लिखा हुआ है। तो ये एक पॉजिटिव चीज जहां से दिखाई तो दे रही है, लेकिन थोड़ा सा वेट कीजिए, अभी इसके ऊपर पूरी क्लैरिटी आने दीजिए। आगे फोर्थ पॉइंट क्या है कि during the charging period the daily release rate is capped at zero point two percent daily.
तो इसके ऊपर जो आपका डेली का रिलीज रेट होगा, जो आप असिस्टेंस पैक लोगे, उसमें आपको डेली का जो रिलीज रेट है 0.2% के अकॉर्डिंग मिलेगा डेली। लेकिन कब तक? जब तक चार्जिंग पीरियड जो, जब तक ये सब्सक्रिप्शन हो रही है, जब तक ये असिस्टेंस पैक जो लोग ले रहे हैं तब तक चार्जिंग पीरियड जो है उसका शायद कोई आने वाले दिनों में जो डेडलाइन भी बताएंगे, अभी नहीं बताया। चार्जिंग पीरियड के दौरान आपका रिलीज रेट 0.2 आपको डेली मिलेगा। Fifth point, after the charging period the daily release rate is capped at 0.6% daily. और नीचे इन्होंने बता दिया कि जब चार्जिंग पीरियड जो है वो कंप्लीट हो जाएगा तो आपको जो रिलीज रेट मिलेगा वो एक दिन का 0.6% मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब जहां पर सिक्स्थ पॉइंट ध्यान से देखिएगा, daily release rate and market rewards to charge up assistance pack. अब मार्केट के जो रिवॉर्ड होंगे वो और जो आपका डेली का रिलीज रेट होगा वो दोनों चार्ज अप करेंगे किसको? आपके असिस्टेंस पैक को चार्ज अप करेंगे, ये लिखा है जहां पर। अब उसके बाद क्या होगा, आपको जहां पर डायरेक्टली विड्रॉल नहीं मिलने वाला, उसके आगे कुछ कंडीशन है वो आपको बताता हूं। सेवंथ पॉइंट देखिए, it appears withdrawals will be released when the milestone has been reached. कि जब एक माइलस्टोन जो Satoshi AI ने दिया होगा, जो सेट किया होगा, वो आपका फुलफिल हो जाएगा तो आपको वहां से विड्रॉल मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पर इन्होंने बोला है कि फॉर एग्जाम्पल जो पैक ए है 5000 वाला, उसमें 30% और 100%, जहां पर ये ऐसे लिखा है। और मैं आपको जे स्क्रीनशॉट जो दिखा रहा हूं, इसके नीचे आप टेबल में देखिए, जे इसका जो माइलस्टोन है वो नीचे मेंशन किए हुए हैं। थोड़ी सी कंफ्यूजन हमें रहेगी, लेकिन आने वाले दिनों में हो सकता है इसके ऊपर भी क्लैरिटी आ जाए। अब नीचे उन्होंने बोला कि कुछ चीज़ें अभी क्लैरिफाई होनी बाकी हैं। कैसे, what is the new concept charging period, ये चार्जिंग पीरियड क्या है और इस चार्जिंग पीरियड का टाइम कितना होगा। जैसे मैंने आपको बताया कि आने वाले दिनों में हमें उसका कुछ टाइमलाइन, कुछ डेडलाइन मिल सकता है। Second, what are market rewards and how do we claim it, कि जो आपने डेली का रिलीज है वो तो समझ आ गया हमें, लेकिन ये मार्केट रिवॉर्ड क्या है और कैसे हम उनको क्लेम कर पाएंगे, तो ये अभी कुछ क्वेश्चन है इसके ऊपर बाकी। तो ये अभी तक का जो अपडेट मेरे सामने निकल कर आया है, मैंने आप सबके साथ डिस्कस किया है। इसके ऊपर जो भी छोटी से छोटी क्लैरिटी या बड़ी से बड़ी अगर कोई अपडेट आएगी तो मैं उसको अपने चैनल पर डाल दूंगा। इसलिए सबसे जरूरी है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना अगर आप HYPERVERSE HYPERNATION के साथ जुड़े हुए हो। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को आगे लाइक और शेयर करना। फिर मिलेंगे, थैंक यू.